दोस्तों वैसे तो सारे ही एरपोर्ट्स एतने बड़े होते हैं कि कई किलुमीटर्स पर पहले होते हैं लेकिन आज हम बात करने वाले हैं जमीनी रगबे के लिहाज से दुनिया के पान सबसे बड़े एरपोर्ट्स की बारे में ये एरपोर्ट्स इतने बड़े हैं कि पूरे के पूरी शहर इसके अंदर समा सकते हैं और आखरी वाला तो इतना बड़ा है कि न्यू योर्क सिटी भी इसके अंदर समा जाए ये एरपोर्ट्स कौन से हैं आईए जानते हैं इस लिस्ट में पांचमें नमबर पर बीजिंग डैक सिंग इंटरनेशनल एरपोर्ट है जो कि बीजिंग चाइना के डिस्ट्रिक डैक सिंग में वाक्य है जो कि कुछ ही साल पहले यानि कि 2019 में कोला गया था एरपोर्ट इतना बड़ा है कि इसका रगबा तकरीबन 47 मुरबा किलो मीटर है इस एरपोर्ट की खासियत ये है कि इसके एक टर्मिनल बिल्डिंग एक खुबसूरत स्टार फिश की जैसी बनाई गई है ये एरपोर्ट बारिश का पानी जमा करने का निजाम रखता है एडवांस बैगेज हैंडलिंग सिस्टम और एडवांस सिक्यूर्टी सिस्टम भी रखता है ये चाइना सौधरन एरलाइन्स और चाइना इस्टरन एरलाइन्स का हब भी है इस एरपोर्ट से सालाना सौ मिलियन से ज्यादा लोग ट्रेवल कर सकते हैं जिसकी वज़े से ये दुनिया की मसरूफ तरीन एरपोर्ट में से एक है नमबर फॉर औरलेंडो इंटरनेशनल एरपोर्ट दुनिया का चौता बड़ा एरपोर्ट अमरीका की स्टेट औरलेंडो फ्लोरेडा में वाकिए है जिसका कुल जमीनी रखबा 51 मुरबा किलोमीटर है इस एरपोर्ट से सलाना 50 मिलियन से ज्यादा मसाफिर ट्रेवल कर सकते हैं जिसकी वज़े से ये फ्लोरेडा का दूसरा जबकि अमरीका का पांचवा मसरूफ तरीन एरपोर्ट भी है ये एरपोर्ट कई बड़ी एरलाइन्स जैसे साउथ वेस्ट एरलाइन्स, जेट ब्लू एरवेज और फ्रेंट एर एरलाइन्स का हब भी है इस एरपोर्ट के दो अहम टर्मिनल्स हैं जिन मेंसे हारे कई कॉनकॉर्स के साथ कनेक्ट है इस लिस्ट में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट डैलिस फोर्ट वर्थ इंटरनेशनल एरपोर्ट है जो कि अमरीका के एक स्टेट टैकसिस में वाकिय है इसका जमीनी रगबा 70 मुरबा किलो मीटर है यह एरपोर्ट इतना बड़ा है कि इसके पांच टर्मिनल्स है जिसमें टोटल 165 गेट्स है और सबसे खास बात यह है कि अमरीकन एरलाइन्स का हाब यानि मरकस भी है जो कि अपनी 80 फीसद से ज्यादा फलाइट्स इस एरपोर्ट से चलाती है और एक अंदाजे के मताबिक सालाना 70 मिलियन से ज्यादा पैसिंजर्स इस एरपोर्ट से ट्रेवल करते हैं जिसकी वज़े से जमीनी एरिया के साथ-साथ मस्रूफ तरीन एरपोर्ट में भी शुमार होता है डैन्वर इंटरनेशनल एरपोर्ट पोलराडो डैन्वर इंटरनेशनल एरपोर्ट दुनिया का दूसरा जबकि अमरीका का सबसे बड़ा एरपोर्ट है जो के रगबे के लिहाज से 140 स्क्वेर किलुमीटर पर मुहीत है इस एरपोर्ट की सबसे खास बात इसके एक टर्मिनल बिल्डिंग है जिसे जेबसन टर्मिनल के नाम से जाना जाता है इसकी डिजाइन ऐसी बनी है जिसे पहाडों पर बर्फ पड़ी हो ये एरपोर्ट इतना बड़ा है कि इसमें छे रनवेज और तीन कॉनकॉर्स शामिल हैं ये तीनों कॉनकॉर्स डिरेक्टली पैदल चलने वाले पुल की जरीए कनेक्टेड हैं जिसकी जरीए आराम से पैसेंजर्स ट्रेवल कर सकते हैं नमबर वन किंग फाहद इंटरनेशनल एरपोर्ट इस लिस्ट में सबसे पहला नबर आता है किंग फाहद इंटरनेशनल एरपोर्ट का जो कि सुदी अरब की शहर दमाम में वाक्य है ये रगबे के लिहाद से दुनिया का सबसे बड़ा एरपोर्ट है जिसका कुल रगबा 780 मुर्बा किलोमीटर है ये एरपोर्ट इतना बड़ा है कि पूरी न्यू यॉर्क सिटी इसके अंदर समा सकती है जदीत तरीन सहुलियात, आला टेकनोलिजीज और जदीत तरीन सिक्यूर्टी सिस्टम्स पर मुझतमिल ये एरपोर्ट इतना बड़ा है कि इसकी चार टर्मिनल्स है और चे फ्लोर्ट पर मुझतमिल है जिसमें सबसे उपर वाली फ्लोर से सौूदी शाही फैमिली सफर करती है और एक अंदाजे के मताबक सालाना डेर्ड करोड मसाफर इस एरपोर्ट से सफर करते हैं तो दोस्तों मजीद ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोज देखने के लिए बंगश इंफो टीवी को सबस्क्राइब करें इजासत दीजिए अल्ला हाफिज